Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. आज इस वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं fixed Action Pattern के बारे में, जिसे हिंदी में कहा जाता है नियत क्रिया प्रतिमान। उसी के बारे में आज हम स्टडी करने वाले हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कंटेंट, हम देख लेते हैं क्या-क्या चीज़ें हमें स्टडी करनी है। तो हम इंट्रोडक्शन देखेंगे, fixed Action Pattern का इंट्रोडक्शन, कैरेक्टरिस्टिक्स, एग्जाम्पल्स, releaser और इंस्टिंक्ट्स, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग वन बाय वन स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे fixed Action Pattern के बारे में। Fixed Action Pattern क्या होता है, यानी कि नियत क्रिया प्रतिमान, जिसको फैप भी बोला जाता है, is a sequence of unlearned innate behaviors that is unchangeable once initiated. It is usually carried to completion. A FAP is triggered by an external sensory stimulus known as sign stimulus. ठीक है, अब हमसे अगर पूछा जाए कि fixed Action Pattern क्या होता है, तो ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स या ऐसा बिहेवियर जो कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफ़र होता है जीन्स के थ्रू। ठीक है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जीन्स के थ्रू जो कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि जो बिहेवियर है वो ट्रांसफ़र होता है, हम उसे कहते हैं fixed Action Pattern. ठीक है, यानी कि एक स्पीसीज के दूसरे इंडिविजुअल को देख करके ये नहीं सीखा जाता, ठीक है, या नहीं सीख सकते इसको। ठीक है, तो ऐसे बिहेवियर को हम बोलेंगे fixed Action Pattern. इसको हम एक एग्जांपल के थ्रू समझेंगे। फॉर एग्जांपल हमने जो है एक एग्जांपल लिया बया का, ठीक है, वेवर बर्ड जिसको बोला जाता है। ठीक है, तो उस पर्टिकुलर बर्ड को, या हम बोल सकते हैं कि एग को, ठीक है, एग को हमने आइसोलेट कर दिया। ठीक है, जब किसी भी बर्ड को या एनिमल को लैब कंडीशन में रखा जाता है तो उसे हम बोलते हैं कैस्पर हाउजर। ठीक है, तो हम इसे बोलेंगे कैस्पर हाउजर। किसी भी बर्ड पे या किसी भी एनिमल पे जब स्टडी होती है या उसे लैब कंडीशन में रखा जाता है तो उसे कैस्पर हाउजर कहा जाता है। ठीक है, तो उसे लैब कंडीशन में रखा गया है, वहीं पे ये हैच हुआ। कहने का मतलब ये है कि ये अपनी स्पीसीज के दूसरे इंडिविजुअल से नहीं मिला या अपनी स्पीसीज के दूसरे इंडिविजुअल से इसका कोई कनेक्शन नहीं हुआ। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि इसने दूसरे इंडिविजुअल से कुछ भी नहीं सीखा है या इसके अंदर ऐसा कोई भी बिहेवियर नहीं होगा जो इसने देख के सीखा हो, अपनी स्पीसीज के दूसरे ऑर्गेनिज्म को देख करके इसने ऐसा कुछ सीखा हो, ऐसा कोई भी बिहेवियर इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होगा। ठीक है, तो फिर भी लेकिन अगर इसको हमने ऐसा कुछ मटेरियल प्रोवाइड किया, नेस्ट बनाने का कुछ भी मटेरियल प्रोवाइड किया, तो उसने एग्जैक्टली वैसा ही नेस्ट बनाया जो कि नेचुरल बर्ड्स जो है बनाते हैं, नेचुरल बाया के जो बर्ड्स बनाते हैं वैसा का वैसा नेस्ट इसने भी बनाया। It means इसने वो चीज़ कहीं से सीखी नहीं, ठीक है, अपनी स्पीसीज के दूसरे इंडिविजुअल को देख करके उसने वो चीज़ नहीं सीखी है, वो नेस्ट बनाना नहीं सीखा है। वो चीज़ जो उसने सीखी है नेस्ट बनाना, वो इसे ऑलरेडी इसके जीन्स में ट्रांसफ़र हुई है। ठीक है, यानी कि वो कैरेक्टर जो कि जीन्स के थ्रू एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफ़र होते हैं, हम उसे कहेंगे fixed Action Pattern. क्लियर है? तो fixed Action Pattern क्या है? Is a fixed action pattern is a sequence of unlearned innate behaviors. ठीक है, that is unchangeable once initiated, it is usually carried to complete. FAP is triggered by external sensory stimulus known as sign stimulus. इसको भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो fixed Action Pattern क्या हो गया? वो कैरेक्टरिस्टिक्स या वो बिहेवियर जो कि जीन्स के थ्रू एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफ़र होते हैं, उन्हें हम बोलेंगे fixed Action Pattern, जो कि ऐसे बिहेवियर जो कि हम किसी दूसरे इंडिविजुअल को देख करके हमारे अंदर नहीं आए हैं। ठीक है, वो जीन्स के थ्रू ट्रांसफ़र हुए हैं एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के अंदर। क्लियर है? नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फैप। सबसे पहले आता है स्टीरियोटाइप और कॉन्स्टेंसी, रूढ़िबद्धता अथवा स्थिर। रेजिस्टेंट टू फाइलोजेनेटिक चेंजेस, यानी कि जातीय वृत्तीय परिवर्तन हेतु प्रतिरोधी। थर्ड आता है need sign stimulus for release, मोचन हेतु सूचक उद्दीपन की आवश्यकता। अब हम बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फैप, यानी कि क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं fixed Action Pattern के। It is found to be same in all member of species. एक ही स्पीसीज के सारे मेंबर में इस तरह के कैरेक्टरिस्टिक्स हमें देखने को मिलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हम अगर बात करते हैं रोलिंग बिहेवियर, जो कि हमें देखने को मिलेगा ग्रे, ग्रे लेग गूस के अंदर। ठीक है, क्या होगा इसके अंदर कि इसके नेस्ट से निकल के अगर कोई एग बाहर की तरफ आ जाता है तो इसमें एक तरीके का बिहेवियर हमें देखने को मिलेगा कि पहले अपनी बीक को आगे की तरफ लेकर के आएगा, ठीक है, और एग को टच करेगा, फिर उसी एग को ही वापस से लुढ़का करके अपनी नेस्ट में लेकर के जाएगा।
ठीक है, तो इस तरीके का बिहेवियर हर एक इंडिविजुअल में मिलेगा, उसी के स्पीसीज के हर एक इंडिविजुअल में इस तरीके का बिहेवियर देखने को मिलेगा। बाकी इस तरीके का बिहेवियर जो है उन्होंने कहीं से देख करके नहीं सीखा है, ठीक है, यानी कि ये ऐसा बिहेवियर है जो कि इसमें जीन्स के थ्रू ट्रांसफ़र हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट आता है the behaviour is performed correctly the first time without prior experience, it is stimulated by sign stimulus, ठीक है, one started run to completion with no further input, ठीक है। तो इस तरीके का बिहेवियर जो है वो क्या कहलाता है, fixed Action Pattern, ठीक है। बहुत सारे और भी ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जिसमें हमें इस तरह के कैरेक्टर देखने को मिलेंगे, जैसे कि अगर हम बात करें गिलहरी की तो उसमें भी ऐसा कुछ कैरेक्टर हमें दिखाई देते हैं कि जो गिलहरी होती है उसकी आदत होती है कि आप, अ, वो जो है फूड को स्टोर करने में बिलीव करती है, तो जब भी आप उसे कुछ खाने को देते हो वो कहीं पे भी उसे छुपा देती है, ठीक है। तो अगर, अगर हम गिलहरी को एक केज के अंदर बंद कर दें, पिंजरे के अंदर जो है बंद कर दें, तो भी वो क्या करेगी, पिंजरे को खोदने का एक्ट करेगी और उसे, अ, जो फूड मटेरियल है उसे दबाने का एक्ट करेगी, ठीक है। भले वो उसे विजुअल है, वो उसे दिखाई दे रहा है, लेकिन फिर भी वो उस तरह के एक्ट करती है। तो लॉरेंस ने ऐसा कहा था कि जो ये बिहेवियर होते हैं ऑर्गेनिजम्स के अंदर, ये एक्चुअली वो अपने स्ट्रेस को दूर करने के लिए करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके का जो बिहेवियर होता है ऑर्गेनिज्म में वो इसलिए करते हैं ताकि उनका जो स्ट्रेस है वो दूर हो जाए, ठीक है। जैसे ही वो एक्शन को कंप्लीट कर लेते हैं वो स्ट्रेस फ्री हो जाते हैं, ठीक है। तो उन्होंने इस तरीके की चीज़ें कही थी। अगर हम बात करें माइस की, तो माइस के अंदर भी इस तरीके का हमें बिहेवियर देखने को मिलता है कि जब उसे प्रॉपर मटेरियल अवेलेबल नहीं होता है अपने नेस्ट को बिल्ड करने के लिए, तो वो एक्ट करती है नेस्ट को बिल्ड करने का, ठीक है। और कुछ टाइम के बाद जो है वो नॉर्मल बिहेव करने लग जाती है, यानी वो स्ट्रेस फ्री हो जाती है। क्लियर है? तो लॉरेंस ने ये चीज़ कही थी कि जो फैप है, यानी कि जो fixed Action Pattern है, वो एक तरीके से जो बिहेवियर शो करते हैं डिफरेंट, अ, स्पीसीज के एनिमल, वो इसलिए ताकि वो स्ट्रेस से दूर हो जाते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट हम बात करते हैं male stickleback fish attack other male stickle Backs that invade its nesting territory. ठीक है, तो इस तरीके का बिहेवियर हमें देखने को मिलेगा कि जो स्टिकल बैक फिश होती है उसका जो मतलब उसमें मेल जो प्रेजेंट होता है उसमें एक हमें बिहेवियर देखने को मिलेगा कि उसका जो एब्डोमिनल रीजन होता है वो रेड हो जाता है, यानी कि वो दूसरे मेल को स्टिकल बैक दूसरे मेल को अपनी स्पेस के दूसरे मेल को जो है अपनी टेरिटरी में एंटर करने को अलाउ नहीं करता। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इस वक्त वो अटैक करता है। ठीक है, तो नेस्टिंग टेरिटरी में वो दूसरे मेल को अलाउ नहीं करता है। ठीक है, तो इस तरह के बिहेवियर हमें देखने को मिलेगा स्टिकल बैक फिश में, वो दूसरे मेल को अटैक करती है। तो ये बिहेवियर जो है देखने को मिलेगा स्टिकल सैक में, यानी वो बहुत ज़्यादा आक्रामक हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं instincts. Any behaviour is instinctive, it is performed without being based upon prior experience. Example हमने यहाँ पे लिया है newly hatched sea turtle automatically move towards the ocean shaking water from wet fur in dog. यहाँ पे दो एग्जाम्पल हमने लिए हैं। आपने देखा होगा समुद्र के किनारे जो एग होते हैं टर्टल के, यानी कि वो सैंड पे होते हैं, ठीक है, और जैसे ही वो हैच करते हैं, एग से बाहर आते हैं, वो सारे के सारे जो है दौड़ना शुरू कर देते हैं ओशन की तरफ, समुद्र की तरफ। तो ये जो बिहेवियर है उन्होंने कहीं से देखा नहीं है, उन्होंने कहीं से सीखा नहीं है, लेकिन उनमें ऑलरेडी ये बिहेवियर प्रेजेंट होता है। ठीक है, दूसरा एक एग्जांपल हम देखते हैं कि shaking water from wet fur in dogs. Dogs जो होते हैं जैसे वो गीले हो जाते हैं और तुरंत पानी से बाहर निकल के एक तरीके से अपने जो फर है उनको ड्राई करने की कोशिश करते हैं। वो भले ही एक पपी हो जो बहुत ही छोटा है, उसने कहीं देख करके वो बिहेवियर नहीं सीखा है, ठीक है, ऑलरेडी उसमें वो प्रेजेंट है। ठीक है, तो ये यहाँ पे इन एग्जाम्पल से हम क्या समझते हैं कि इस तरह की बिहेवियर जो इंडिविजुअल देख करके नहीं सीखते हैं, एक स्पीसीज के इंडिविजुअल एक दूसरे को देखकर उन्होंने बिहेवियर नहीं सीखा है, बल्कि ये जो बिहेवियर है उनमें पहले से प्रेजेंट है, तो इसको हम बोलेंगे fixed Action Pattern. ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं रिलीजर की। रिलीजर्स क्या होते हैं? ऑल्सो कॉल्ड साइन स्टिमुलस, जिसकी हम बात कर रहे थे। जो रिलीजर होते हैं उनको क्या कहते हैं? Sign stimulus are those stimuli that are capable of releasing fap of those animals. तो अगर हम रिलीजर की बात करें तो रिलीजर क्या है? साइन स्टिमुलाई होते हैं। तो साइन स्टिमुलाई क्या है? ऐसे स्टिमुलस जो कि क्या करते हैं, कैपेबल होते हैं फैप को रिलीज करवाने में, उन एनिमल से फैप को रिलीज करवाने में।
तो कोनराड लोरेंज ने 1972 was the first biologist to identify sign stimulus. इन्होंने सबसे पहले साइन स्टिमुलस को कहा था कि साइन स्टिमुलस जो होता है वो कैपेबल होता है फैप को रिलीज करवाने में, ठीक है। अब जो रिलीजर हैं उनके फर्दर तीन टाइप होते हैं, विजुअल रिलीजर्स, ठीक है। They are morphological character, characters that are display to elicit response. Example के तौर पर peacock dance display its beautiful feather to attract peahen. Peacock, peacock जो है वो डांस जो करता है उसकी वजह से फीमेल अट्रैक्ट होती है, ठीक है। बहुत, पीकॉक्स में भी कंपटीशन होता है आपस में कि जो बेटर डांस करता है फीमेल जो है उसे चूज करती है, ठीक है। तो जो पीकॉक है अपने डांस से क्या करता है, एक तरीके से अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है फीमेल को, ठीक है। और ये क्या है, ये विजुअल रिलीजर्स होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से फंक्शन करता है। नेक्स्ट आता है ऑडिटोरी रिलीजर। विजुअल यानी कि जो दृश्य देख करके होता है, ऑडिटोरी यानी जो सुन करके होता है। तो ऑडिटरी रिलीजर से हम क्या समझते हैं, song bird such as cuckoo, nightingales establish their territory and attract the female for mating by singing often for several days. तो यहाँ पे आ, जो है ऑडिटरी रिलीजर में हम क्या समझते हैं कि जो कुकू होता है वो सिंगिंग करके, ठीक है, सिंगिंग यानी गाना गा करके जो भी आवाज़ में अपनी आ, वो गाता है उससे फीमेल को अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है। विजुअल रिलीजर में हमने देखा था कि जो फीमेल होती है वो अट्रैक्ट होती है पीकॉक से उसके डांस को देख करके, जो ज़्यादा बेटर डांस करता है जो पीहन होती है वो उसको चूज़ करती है और वो मेटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है आगे चल करके। और ऑडिटरी रिलीजर में क्या होता है, सिंगिंग जो करते हैं कुकू वो फीमेल को अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट आता है केमिकल रिलीजर्स। विजुअल रिलीजर्स हो गया है, ऑडिटरी रिलीजर एंड then आता है केमिकल रिलीजर, ठीक है। तो it is released in the atmosphere and act as releasers on the individual of same और other species. It it can be sex pheromone और ट्रेल फेरोमोन एटसेट्रा। तो हमने फेरोमोन के बारे में ऑलरेडी स्टडी कर लिया है। फेरोमोन क्या होते हैं, ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस जो कि सेम स्पीसीज के या फिर दूसरे स्पीसीज के ऑर्गेनिज्म में बिहेवियर चेंजेस लेकर के आते हैं। अगर हम बात करें स्टिमुलाई की, ठीक है, साइन स्टिमुलाई की, तो रिलीजर क्या होते हैं, साइन स्टिमुलाई होते हैं। इन्हीं की वजह से जो है फैप होता है, यानी कि जो एनिमल होते हैं वो फैप शो करते हैं। ठीक है, तो विजुअल releaser हमने देखा, auditory releaser and then chemical releaser. तो एग्जाम्पल के तौर पर हम देखते हैं यहाँ पे जो चींटियाँ होती हैं एक रो बना करके चलती हैं, लाइन बना करके चलती हैं, इसके लिए फेरोमोन रिस्पॉन्सिबल होता है कि एक चींटी जो है फेरोमोन को रिलीज़ करती है और उसी फेरोमोन से अट्रैक्ट हो करके उसको फॉलो कर करके बाकी की चींटियाँ जो है एक पाथ में चलती हैं। ठीक है, इसी की वजह से वो एक रो में चलती हैं और अपने पाथ से भटकती नहीं हैं। तो ये सब एग्जाम्पल हमने लिए थे, हमने फेरोमोन को स्टडी कर लिया है। तो फैप से हम क्या समझते हैं कि ऐसा बिहेवियर या ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि हम किसी को देख कर के नहीं सीख सकते, ये ऑलरेडी हमारे अंदर होता है या ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होता है और जीन्स के थ्रू ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में ट्रांसफ़र होते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. I see you in the next one.